Hey guys, welcome back to my channel at you maths और इस वीडियो में हम Classics का Chapter 3 which is Playing with Numbers उसकी Exercise 3.2 का Question No. 5 solve करने वाले हैं Question No. 5 says What is the greatest prime number between 1 and 10? 1 से लेके 10 तक की गिंती में 1 से लेके 10 तक की counting में सबसे बड़ा greatest number कौन सा है? तो जब भे इस तरीके का question आए तो हमेशा पहले prime numbers को लिख लीजिए जो की 1 से 10 के बीच में आते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10 Clear है? Now अब इन में से prime number कौन सा है? 2, 3, 5, 7 ये prime number है, 8 भी prime number नहीं है अगर आपको याद ना हो तो मैं बता देती हूँ कि prime number कौन से होते हैं Prime number वो number होते हैं जो सिर्फ अपने table में आते हैं या फिर 1 के table में आते हैं जैसे कि 2, 2 सिर्फ और सिर्फ अपने table में आता है 5 अपने table में आता है 7 अपने table में आता है 8, 8, 2 के table में भी आता है 1 के table में भी, 4 के table में भी 8 के table में भी, 9, 3 के table में भी आता है, 9 के table में भी, और 1 के table में भी, 10 भी, 2 के table में भी आता है, 5 में भी आता है, तो यहाँ पे prime number कौन कौन से हुए, 2, 3, 5, and 7, और greatest number कौन सा है, इन चारों में से, सबसे बड़ा number, prime numbers जो है, वो ये चारों आए है, सबसे बड़ा number कौन सा है, 7 So, answer होगा, the greatest prime number between 1 to 10 is 7. So, this is the answer. Clear होगा? Now, next, let's move to next question. So, next question, question number 6 is, express the following as the sum of two odd primes. Two odd primes मतलब की, वो number prime भी होने चाहिए और odd number भी होने चाहिए. तो odd number कौन से होते हैं? 1, 3, 5, 7, 9. ठीक है? यह odd numbers होते हैं, जो 2 के table में नहीं आते हैं. तो उसार नो divisible by 2. और prime number वो होते हैं, जो सिर्फ और सिर्फ अपने table में आते हैं, और किसी के table में नहीं आते. So first part है 44, हमें 44 को ऐसे दो number में तोड़ना है, कि उन दोनों को plus करें, तो answer 44 आए. लेकिन वो दोनों number भी odd भी होने चाहिए और prime भी होने चाहिए. तो 44 में हमें काम करते हैं, सबसे पहले, अगर मैं देखू, इसमें, अगर मैं 3 common लेती हूँ, 3 हटा देती हूँ, 44 में से 3 हटा देती हूँ, तो बचा 41, दोनों को plus करोगे, तो answer आएगा 44. एक काम करते हैं, सिंपल तरीके से देखते हैं, सबसे पहले, 44 में से 1 हटा दो, और 43, अब ओविसली 1 तो prime number भी नहीं है, और composite number भी नहीं है, तो 1 तो हम नहीं लिख सकते, तो start करते हैं 2 से, 44 से 2 हटा दो, तो बचेगा 42, पहली बात तो ये दोनों number ही even number है, तो ये भी नही next is 3 अगर मैं हटा देती हूं 44 में से, तो बचता है 41, now add कर दिया मैंने इन दोनों को, 41 प्लस 3 is equal to 44, now 3 भी odd number है, और prime भी है, और किसी के table में नहीं आता, 41 में पीछे 1 आ रहा है, which is also odd number और prime भी है, तो ये जो pair बनेगा, ये ऐसे दो number है, जिनको plus किया जाए, तो 44 आंसर और दोनों ही number odd भी है, दोनों ही number prime भी है, तो ये आंसर हुआ first part का, इसी तरीके से आपको क्या करना है, इस तरीके के question को simple बनाने के लिए 1, 2, 3 करकर के देखना है, सबसे पहले अगर देखोगे 1 हटाओगे 36 में से तो बचेगा 35, अब 1 दोनों है, तो odd number लेकिन ये prime नहीं है, ये ना prime number है, ना composite number है, तो 1 तो हम नहीं ले सकते, now let's take 2, 36 में से 2 हटाएंगे तो बचेगा 34, अब question में बोला गया है, odd primes ये दोनों, तो even number है, that means हम ये भी नहीं ले सकते, फिर आगे 3 और 33, अब 3 और 33 है तो दोनों, क्योंकि 33 कैसे आया, 36 में से 3 हटाओगे, तो 33 बचेगा, अब देखोगे, तो दोनों number है, तो odd number, लेकिन 33 prime number नहीं है, वो 3 के table से भी divisible होता है, 11 से भी divisible होता है, so एक काम करते है, 4 लेकर देख लेते है, 36 में से 4 हटाओगे, तो बचेगा 32, अब दोनों ही number, odd है, even, even number है, तो ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि हमें तो odd च बचता है 31, अब सबसे पहली चीज, दोनों number odd है, 5 भी odd है, और पीछे 1 आ रहा है, ये भी odd है, अब देखना ये है कि क्या ये prime number है, तो 5 prime number है, ये अपने table में आएगा, ये 1 के table में आएगा, 31 भी prime number है, ये किसी भी number से divisible नहीं होता, सिर्फ अपने number से divisible होता है, तो 5 प् let's move to 24, third part, ये भी similar तरीके से ही होगा, 1 तो हम ले नहीं सकते है क्योंकि 1 prime नहीं है, 2 भी नहीं ले सकते है क्योंकि 2 एक even number है, तो पहले हम 3 लेके देख लेते हैं, 24 में से 3 minus करेंगे, तो 21 आएगा, लेकिन दोनों है तो odd number लेकिन ये prime नहीं है, 21 3 के table में भी आता है, 7 के table म में भी आता है, तो हम ये भी नहीं ले सकते, और 4 भी नहीं ले सकते, 4 को हटाएंगे, तो 4 और उधर 20 बचेगा, दोनों में ही, 4 प्लस 20, 24 हुआ ना, लेकिन दोनों ही even number है, तो ये भी नहीं हो सकता, now let's take 5, 5 इदर लिया, 24 में से 5 minus करोगे, तो answer आएगा, 19 ठीक है, 5 भी odd है, 19 भी odd है, ये तो हो गया, now, क्या ये दोनों प्राइम है, 5 भी प्राइम है, और 19 भी प्राइम है, ये सिर्फ और सिर्फ अपने टेबल में ही आते हैं, so 5 और 19 आर दा 2 और प्राइम, whose sum is 24, clear हुआ, now, 4th part which is 18, 18 को भी इसी तरीके से चेक करते, 1 हम ले नहीं सकते, क्योंक तो, obviously, even number है, 3 लेके देख लेते हैं, अगर मैं 18 में से 3 माइनस करती हूँ, तो answer आता है 15, तो odd तो दोनों है, दोनों ही number odd है, क्या प्राइम है, दोनों number, 3 तो प्राइम है, लेकिन 15 प्राइम नहीं है, ये 3 के टेबल में भी आता है, 5 में भी आता है, और 15 में भी आता है, so हम ये भी नहीं ले सकते, और अब मैं कहते हूँ कि 4 ले लेते हैं, तो 4 भी नहीं होगा, क्योंकि दोनों ही number, even number आएंगे, लेकिन हमें चाहिए odd number, तो मैं 5 ले लेती हूँ, 18 में से 5 माइनस की answer आ गया 13, 5 प्लस 13 is equal to 18, अब देखो 5 और 13 दोनों ही odd है, और 5 भी प्राइम ह So 5 and 13 are the two odd primes, whose thumb is 18, clear हुआ, ये question करने का सबसे simple तरीका है, कि आप 1 से start करो, और सारे numbers देखो, कि कौन से 2 number ऐसे हैं, जो odd भी हैं और prime number भी हैं, और आपका answer बहुत easy तरीके से आ जाएगा, आप देख सकते हैं कि 4 पार्ट में कितना easily हमारा answer आ गया, बस आपको ये देखना ह हैं कि यहां 5 लेके देख रहे हो, तो obviously 18 में से 5 माइनस करोगे 13, तो 13 प्लस 5 is equal to 18, तो ये question इस तरीके से होगा, I hope आपको समझ आ गया होगा, so that's it for today's video guys, I hope आप लोगो को ये question समझ आ गया होगा, आ गया है तो इस video को लाइक कर दीजे और इस channel को subscribe कर दीजे, and hit the bell icon so that आप को जो भी मैं वीडियो डालूँगी वो आप तक पहुच जाए, झालूँण होगा, ढर गया होगा, आपको एस बिंसATHAN करना दीजें, जाए बोगोगा वोगा, रिया होगा, आप you with situation, झाल झाल